गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम आपका फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे थे materials metals and non metals अभी तक हमने डिस्कस किया था कि matter metals and non metals की फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं ये हमने अभी uh, इससे पहले वाले सेशन में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा। हमने उस सेशन में डिस्कस किया था कि कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो मेटल्स को मेटल्स बनाती हैं और non Metals को non Metals बनाती हैं। तो जो मेटल्स होते हैं, वो क्या होते हैं? बहुत हार्ड होते हैं, बहुत कठोर होते हैं लस्टरियस होते हैं बहुत चमकदार होते हैं मैलिएबल होते हैं। मैलिएबल का मतलब होता है कि जब हम उन्हें किसी भी हथौड़े से ठोकते हैं तो वो एक पतली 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 शीट्स में कन्वर्ट होने लगते हैं धीरे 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 करके। तो मेलिएबल मतलब मेटल्स की वो प्रॉपर्टी होती है जिससे वो अगर उनको बी, बीट किया जाए तो वो शीट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। फोर्थ है मेटल्स की प्रॉपर्टी डक्टाइल। डक्टाइल का मतलब होता है कि हम जो मेटल्स होते हैं उनको हम वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जो मेटल्स होते हैं उनको हम वायर में कन्वर्ट कर देते हैं, उनकी प्रॉपर्टी होती है डक्टाइल जिसका नाम होता है सोनरस। जब भी हम किसी भी मेटल को बजाते हैं तो उसमें एक बहुत सारा बहुत देर तक रिंगिंग साउंड आता है, वो उसकी सोनरस प्रॉपर्टी की वजह से आता है। और लास्ट क्या होता है कि metals are the good conductors of heat and electricity. Metals जो होते हैं वो अपने आप अपने अंदर हीट जो होती है और इलेक्ट्रिसिटी बिजली जो होती है उसे ट्रैवल करने देते हैं आराम से। बिजली और हीट जो होती है, इलेक्ट्रिसिटी और हीट होती है, वो आराम से उसके अंदर ट्रैवल कर लेती है। तो ये मेटल्स की ये प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और इसके इधर जो non Metals जो होते हैं, non Metals जो होते हैं वो डल होते हैं, बिल्कुल शाइनी नहीं होते non Metals. साथ में अगर हम उसे हथौड़े से या किसी भी चीज़ से ठोकते हैं तो वो छोटे छोटे पाउडर में, छोटे छोटे ब्रेक डाउन हो जाते हैं, छोटे छोटे पाउडर में कन्वर्ट हो जाते हैं। वो बिल्कुल अगर हम उन्हें फेंकते हैं कहीं या फिर हम उसमें कुछ बजाते हैं तो उनमें सोनरस साउंड नहीं आता है, एक रिंगिंग साउंड नहीं आता है, बिल्कुल सोनरस नहीं होते हैं वो। और poor conductor of heat and electricity होती है, उनके अंदर से हीट और इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफ़र नहीं हो पाती। ऐसे कौन से non Metals होते हैं, जैसे प्लास्टिक हो गया, वुड हो गया, इनमें से इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफ़र नहीं होती है, ना ही हीट ट्रांसफ़र होती है। इसी वजह से जो पैन होता है हमारे घर पर, पैन और जो कुकर होते हैं उसके ऊपर प्लास्टिक के ही ढक्कन लगे होते हैं। अगर वो वो वाला पोर्शन भी अगर मेटल का बना हो तो फिर हमारे हाथ उससे जल सकता है, क्योंकि Metals are good conductor of heat and electricity. इतना हमने फर्स्ट सेशन में पढ़ा था। फर्स्ट सेशन में हमने ये भी पढ़ा था कि metals like sodium and potassium कुछ एक्सेप्शंस होते हैं मेटल के जिनको हम चाकू से भी काट सकते हैं। मर्क्यूरी एक ऐसा मेटल होता है जो रूम टेम्परेचर में एक लिक्विड स्टेट में एकदम पानी जैसा पाया जाता है अगर हम उसे रूम में रखते हैं। इसके अलावा जितने भी मेटल्स होते हैं, किनके अलावा सोडियम, पोटेशियम और मर्क्यूरी के अलावा जो भी मेटल्स होते हैं उनमें ये सब जितनी भी क्वालिटीज़ हमने डिस्कस करी थी वो प्रेजेंट होती है। इस सेशन में हम chemical properties of metals and non metals की chemical properties क्या होती हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। तो chemical properties क्या होता है कि वो केमिकल्स uh, जो जितने सारे केमिकल्स होते हैं उनके साथ वो कैसे रिएक्ट करते हैं। रिएक्शन विथ ऑक्सीजन, जैसे ऑक्सीजन के साथ क्या रिएक्ट करते हैं, एसिड्स के साथ, वाटर के साथ, बेसिस के साथ, इन सब के साथ वो कैसे रिएक्ट करते हैं। तो फर्स्ट है रिएक्शन विथ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो हमारे एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन जो हम भी लेते हैं उसके साथ जो मेटल्स होते हैं और वो non Metals होते हैं वो कैसे रिएक्ट करते हैं। तो you are familiar with the phenomena of rusting of iron. Recall the reaction which rust is formed. You had also performed in class 7th an activity of burning a magnesium ribbon in the air. You has learned that in both the process, oxide formation takes place. Complete the following reactions of iron and magnesium with oxygen. अब जो हमने आपकी एट्थ क्लास में है हम पढ़ चुके हैं कि कैसे एक जो लोहा जो होता है, आयरन जो होता है, उसमें रस्टिंग कैसे होती है, उसमें जंग कैसे लगती है। जो भी लोहे की चीज़ होती है उसमें हमें बहुत बार रिकमेंड किया जाता है कि लोहे की चीज़ में एक पेंट किया जाता है ताकि वो हवा के कांटेक्ट में या पानी के कांटेक्ट में ना आए। अगर वो हवा और पानी के कांटेक्ट में आता है तो क्या होता है, उसमें जंग लगना स्टार्ट हो जाती है, उसमें एक ब्राउन कलर की एक कोटिंग मतलब रस्टिंग होना स्टार्ट हो जाती है। तो इस प्रोसेस में एक रिएक्शन होती है। कौन सी रिएक्शन होती है? ये जो रिएक्शन आपको दे रखी है एक इनकम्प्लीट रिएक्शन है, इसे हम कंप्लीट करते हैं। जैसे आयरन जो है उसका जो chemical formula है वो क्या है, F E, iron plus oxygen O two plus water. जब ये तीनों चीज़ रिएक्ट करती है, जब ऑक्सीजन और वाटर कांटेक्ट में आते हैं आयरन के, तो क्या बनता है, F E, F E two O three. ये जो क्वेश्चन मार्क जहाँ लगा है वहाँ पर आप लिख लीजिएगा F E two O three, ये फॉर्म होता है। तो जो F, F E two O three जो है उसे हम फेरस ऑक्साइड भी कहते हैं। ये आ, तो रस्टिंग ऑफ आयरन की जो निकलती है उसे हम फेरस ऑक्साइड कहते हैं। आयरन ऑक्साइड भी कह, कहा जाता है इसको। जब हम ये जो रस्ट होता है, रस्ट को हम जब खुरेद के निकालते हैं और उसको एक्सपेरिमेंट, ये जो आपकी नेक्स्ट एक्टिविटी में हम करने वाले हैं, तो उसमें जो ऑक्साइड निकलेगी वो फेरस ऑक्साइड है। तो अब ये एक्टिविटी हम देख लेते हैं क्या है। Let us check the nature of rust formed as a result of reaction between iron, oxygen and water. कि आ, हमें इसमें क्या नेचर ऑफ रस्ट कि जो रस्ट जो निकलती है, ये जो जंग जो निकलती है, जंग का नेचर क्या होता है, क्या ये एसिडिक होती है या फिर बेसिक होती है, बेसिस होता है ये, या फिर क्या होता है, ये हम इसमें फाइंड आउट करेंगे। Collect a spoonful of rust and dissolve it in a very little amount of water. एक स्पूनफुल ऑफ रस्ट लीजिए, एक स्पून, थोड़ा सा स्पून भर के रस्ट जो जंग है वो उसको खुरद खुरद के आप निकाल सकते हैं, तो वो लीजिए। And dissolve it in a very little amount of water, और उसे किसके अंदर मिला देना है, बहुत छोटा आ, उसमें हम, हमें पानी लेना है, किसी भी चीज़ में आप पानी ले सकते हैं, उसमें उसे डिज़ोल्व कर लेना है, मिला देना है। You will find that the rust remain suspended in a water. आप ये, आप ये पाएंगे कि ये जो रस्ट होगी वो पानी के साथ थोड़ी घुल मिल जाएगी। Test the solution with red and blue litmus paper. उसके बाद उसे अच्छे से शेक करिए, पूरा वो पानी थोड़ा ब्राउन हो जाएगा। उसके बाद आप लिटर, लिटमस पेपर लीजिए। अब लिटमस पेपर क्या होता है, बहुत सारी पहले वाली क्लासेस में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो एक बार मैं फिर भी एक क्विक में बता देती हूँ। लिटमस पेपर जो होता है वो पीएच स्केल ये जो हमको दी हुई है उससे लिटमस पेपर से हमें पता चलता है कि कोई भी जो हम हमारे पास सब्सटेंस है वो एसिडिक है या न्यूट्रल है या एल्केलाइन। एल्केलाइन मतलब बेसिस है, बेसिक है, कोई चीज़ एसिड है ये हमें लिटमस पेपर से पता चल जाएगी। तो लिटमस पेपर जब रेड होता है तो रेड होता है इसका मतलब क्या है, रेड मतलब खतरा, खतरा मतलब एसिड है वो। ब्लू होता है, ब्लू कलर का होता है, इसका मतलब वो एल्केलाइन है, एल्केलाइन मतलब वो एक बेसिस है। और अगर वो ग्रीन कलर का होता है तो ग्रीन कलर का मतलब होता है कि वो एसिडिक नेचर का भी है और वो बेसिक नेचर का भी है, मतलब वो न्यूट्रल है। तो ये हमें पता चलता है लिटमस पेपर अगर कलर चेंज करता है तो ये कलर हमें पता चलता है। तो ये जो हम करेंगे ये लिटमस पेपर से फिर हम टेस्ट करेंगे। Test the solution with red and blue litmus papers. What do you observe, is a solution acidic और बेसिक? आप लिटमस पेपर से आप टेस्ट करेंगे तो जब आप लिटमस पेपर को से टेस्ट करेंगे तो क्या पाएंगे कि कि जो लिटमस पेपर होगा वो कौन से कलर में चेंज हो जाएगा? ब्लू कलर में चेंज हो जाएगा। Red litmus paper will change to blue. जो रेड लिटमस पेपर होगा वो कौन से कलर में चेंज हो जाएगा? ब्लू कलर में चेंज हो जाएगा। और अपन ने अभी क्या डिस्कस किया था? ब्लू कलर मतलब एल्केलाइन, एल्केलाइन मतलब वो एक बेसिस है, वो एसिड नहीं है। तो ये जो ये हमने एक्टिविटी करी थी, इससे हमें क्या पता चलेगा कि ये जो रस्टिंग जो होती है, जंग जो होती है, उस रस्ट जो होती है, आयरन ऑक्साइड जो होती है, वो क्या होता है? बेसिक इन नेचर, ठीक है। क्या होती है? बेसिक इन नेचर होती है, वो बेसिस होता है, वो एसिड नहीं होता। तो अब ये पहेली यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रही है, does copper also get rusted, कि जो कॉपर होता है, जो तांबा होता है, क्या वो भी आ, उसमें भी जंग लग सकती है क्या? I have seen a greenish deposit on the surface of copper vessel. वो बोलती है कि मैंने ग्रीन ग्रीन कलर के ऐसे छोटे छोटे डिपॉजिट्स देखे हैं कॉपर के जो बर्तन है हमारे घर पे, तांबे के जो बर्तन हैं, उसमें मैंने क्या देखा है, एक ग्रीन ग्रीन कलर की ऐसे जंग लग जाती है। तो क्या कॉपर के उसमें भी जंग लग सकती है? तो इसका आंसर है यस, कॉपर जो होता है वो भी एक मेटल है, उसमें वो भी ऑक्सीजन के कांटेक्ट में जब आता है तब क्या होता है, उसमें ऑक्सीजन या वाटर के कांटेक्ट में आने पर उसमें भी जंग लगना स्टार्ट हो जाती है। When a copper vessel is exposed to moist air for long, it acquires a dull green coating. उसमें क्या हो जाती है, कॉपर का जो वेसल होता है, तांबे का जो बर्तन होता है, उसमें ग्रीन कलर की कोटिंग आ जाती है अगर उसमें उसे बहुत ज़्यादा देर तक मॉइस्ट कंडीशन में बाहर ऑक्सीजन में बहुत ज़्यादा रखा जाए तो। तो जो ग्रीन कलर की उसमें जो जंग लगती है, the green material in mixture of copper hydroxide, वो क्या होता है, वो कॉपर हाइड्रोक्साइड होता है जिसका केमिकल फॉर्मूला है C U O H two and copper carbonate होता है जिसका फॉर्मूला है C U C O three. The following is a reaction. और कौन सी रिएक्शन होती है, जब सी यू जो हमारा कॉपर होता है, जब वो plus H two O, H two O मतलब water, water plus C O two मतलब carbon dioxide plus O two, O two मतलब ऑक्सीजन, इन सबसे जब वो रिएक्ट करता है तब वो क्या बनाता है, C U O H two जिसका नाम है कॉपर हाइड्रोक्साइड और plus C U C O three जिसका आ, मतलब है कॉपर कार्बोनेट। ये चीज़ वो बनाता है जिसमें जिसकी वजह से वो ग्रीनिश जो कोटिंग हो जाती है वो तांबे के बर्तन में आ जाती है अगर उसे बहुत देर तक अगर बाहर पानी वाली जगह पे और जहाँ पर बहुत सारी ऑक्सीजन हवा में बहुत देर तक रहता है तो उस ये वाली रिएक्शन हो जाती है, उस पर ग्रीनिश ग्रीनिश कोटिंग, एक ग्रीनिश रस्टिंग हो जाती है।
Now recall the activity of burning magnesium ribbon. अब क्या बोला है आपको कि आ, आपने जो क्लास सिक्स्थ में आ, एक मैग्नीशियम रिबन जलाने की जो एक्टिविटी करी थी कि एयर में हमने मैग्नीशियम रिबन जलाया था, The ash obtained on burning magnesium ribbon is dissolved in water and tested for its acidic basic nature. तो जो मैग्नीशियम रिबन वाली एक्टिविटी आपने आपकी पहले वाली क्लासेस में करी थी, उससे जो एशेज निकलेंगे, उससे उसकी जो राख निकलेगी, जब हम उसको भी पानी में डिज़ोल्व करके अगर उसका टेस्ट करते हैं कि वो एसिड होता है कि बेसिक होता है, तो जब हम ये, ये वाला टेस्ट करेंगे तब हम यही पाएँगे लिटमस पेपर से कि वो लिटमस पेपर जो होगा, रेड लिटमस पेपर किसमें चेंज हो जाएगा, ब्लू लिटमस पेपर में चेंज हो जाएगा। और ब्लू का मतलब क्या है कि वो एक बेसिक नेचर का है, वो एसिडिक नेचर का नहीं है। तो ये दोनों एक्सपेरिमेंट से हम क्या बोल सकते हैं कि जो मेटेलिक ऑक्साइड्स जो होती है आर बेसिक इन नेचर, कि अ, जो भी मेटल्स है, जो भी डिपॉजिट्स निकलते हैं, जैसे रस्टिंग जो हो जाती है, कॉपर पे जो ग्रीनिश कोटिंग आ जाती है, इसके साथ जो मैग्नीशियम रिबन हमने जब जलाया था तब उस, उसकी जो एशेज निकलती है, ये सब क्या होती है, बेसिक नेचर की होती है, या एसिडिक नहीं होती। हम ये चीज़ कह सकते हैं कि metal, metallic oxides are basic in nature. इस एक्सपेरिमेंट से और ये पूरे पोर्शन से हमें ये पता चला। अब आपकी एक्टिविटी है एक्टिविटी 4.4। अब ये activity 4.4, uh, to be demonstrated by the teacher in the class. Uh, class में आपको ये एक्टिविटी करनी है। Take a small amount of powdered sulphur in a deflagrating spoon is not available. Uh, you may take a metallic cap of any bottle and wrap a metallic wire around it and give it a shape of, uh, shown in figure 4.4. As soon as sulfur starts burning, introduce the spoon into a gas jar, glass thumb tumbler. Cover the tumbler with a lid to ensure that the gas produced does not escape. Remove the spoon after some time. Add a small quantity of water into the th- tumbler and quickly replace the lid. Shake the tumbler well. Check solution with red blue litmus paper. तो इस एक्टिविटी में मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ क्या हुआ है कि हम एक स्मॉल अमाउंट ऑफ सल्फ़र लेंगे, एक स्पून में, डिफ्रेग्रेटिंग स्पून में लेंगे। अगर आपके पास वो स्पून नहीं है तो हम क्या कर, आ, आ, क्या कर सकते हैं, हम एक, आ, कोई सी भी किसी भी बॉटल की कैप ले सकते हैं, मेटलिक होनी चाहिए वो, और उसके ऊपर हम एक तार ऐसे फोल्ड करके जो फिगर में बताया है, अ, वैसी बना सकते हैं। उसमें थोड़ा सा पाउडर सल्फ़र लेंगे। सल्फ़र जो होता है वो एक non Metals होता है, वो हमने, अ, पीला कलर का होता है, हमने देखा था। तो वो लेंगे, पाउडर्ड सल्फ़र लेंगे और फिर उसको, अ, जलाएँगे जल्दी से, अ, और ये जो टम्बलर दे रखा है, ये ग्लास जार होता है ये, इसमें डाल देंगे। इसको पूरा जलने देंगे। उसके बाद जब ये थोड़ा थोड़ी देर बाद हम ये ढक्कन को उसमें से निकाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा वाटर उसमें ऐड करेंगे और फिर जो भी सॉल्यूशन अंदर जो फ्लेम्स जो रहेगी, जो धुआँ रहेगा और जो पानी उसमें मिल जाएगा, उसके बाद जो सॉल्यूशन बनेगा तो उस सॉल्यूशन को हम लिटमस पेपर पे जब चेक करेंगे तब हम ये देख पाएँगे कि जो लिटमस पेपर है वो कौन सा कलर का हो गया है, रेड कलर का हो गया है। तो जो ब्लू लिटमस पेपर है वो काई में टर्न हो जाएगा, रेड कलर में हो जाएगा। रेड मतलब खतरे का निशान, मतलब रेड मतलब वो एसिड बन जाएगा। तो इस एक्टिविटी से हमें ये पता चलेगा कि जो अगर हम non Metals जो होते हैं, non Metals की जो ऑक्साइड्स होती हैं वो क्या होती है, आर एसिडिक इन नेचर। वो एसिड प्रोड्यूस करती है, वो एसिडिक इन नेचर, एसिड जैसी होती है। The name of the product formed in a reaction of sulfur and oxygen is sulfur dioxide gas. तो हमने अभी जो एक्टिविटी करी थी उसमें जो गैस फॉर्म हुई थी उस गैस का नाम है सल्फर डाई डाइऑक्साइड गैस। जब हमने सल्फ़र और ऑक्सीजन वाली जो अभी एक्सपेरिमेंट किया था उसमें जो गैस फॉर्म हुई थी उसका नाम है sulphur dioxide gas. When sulphur dioxide is dissolved in water simultaneously acid is formed. तो जब ये वाली गैस को पानी में हम आ, मिलाते हैं, पानी के अंदर ऐड करते हैं, डिसॉल्व करते हैं, तो क्या बनता है, एक एसिड बनता है। तो इसमें रिएक्शन कौन सी होती है, C O two plus water H two O. तो इसमें क्या बनता है, H two S O three, जो कि एक एसिड होता है। The sulphurous acid turns blue litmus paper red. तो ये वाली जो एसिड होता है जब हम ब्लू लिटमस पेपर में चेक करते हैं तो ब्लू लिटमस पेपर कौन से में कन्वर्ट हो जाता है, रेड लिटमस पेपर में कन्वर्ट हो जाता है, रेड कलर का हो जाता है। इसका मतलब क्या है कि ये एक एसिड फॉर्म करता है। Generally oxides of non metals are acidic in nature. तो इससे हमें क्या पता चलता है, ऑक्साइड्स ऑफ non Metals मतलब नॉन मेटल्स से जो भी आ, उसकी ऑक्साइड्स जो निकलती है Non Metals की वो क्या होती है, एसिड होती है, एसिडिक इन नेचर होती है। जबकि जो नॉन मेटल की ऑक्साइड्स होती हैं वो बेसिक इन नेचर होती है, कोई हार्म नहीं पहुंचाती। Recall the name of some of the laboratory acids and bases you have read in class seventh. Note down their names in table 4.4. Identify the metal or non-metal present in them which forms oxides with oxygen.
तो इस वाले सेशन में हमने अभी एक बार समाप्त कर लेते हैं क्या डिस्कस किया। इस वाले सेशन में हमने दो एक्टिविटी देखी। एक तो रस्टिंग ऑफ आयरन की आयरन में जंग कैसे लगती है, उसमें कौन सी रिएक्शन होती है ये हमने देखा। उसमें क्या फॉर्म होता है, मैग्नीशियम रिबन को जलाते हैं तो उससे जो ऑक्साइड फॉर्म होती है वो कैसी होती है, कॉपर वेजल में जो कोटिंग आती है ग्रीनिश वो कौन सी होती है। तो ये सब जो होती हैं they are basic in nature, basic होती है नेचर में, कोई नुकसान नहीं पहुंचाती। जबकि जो नॉन मेटल जो होते हैं जैसे कोल हो गया, सल्फ़र हो गया और प्लास्टिक हो गया, ये सब चीज़ें जो होती है, सल्फ़र वाला जो हमने एक्सपेरिमेंट किया उससे हमें क्या पता चलता है कि सल्फ़र जो नॉन मेटल जो होते हैं उनकी जो ऑक्साइड्स होती हैं they are acidic in nature, वो एसिड जैसी काम करती है, एसिडिक इन नेचर होती है। अगले वाले सेशन में हम क्या डिस्कस करेंगे, रिएक्शन विथ वाटर, कि मेटल्स और non Metals वाटर के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। जब तक कि आप ये सेशन अच्छे से देखिए, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट था ये, अ, अगर आपको समझ नहीं आया हो तो आप एक बार पूछ सकते हैं। और तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।